कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में कुछ नहीं पता।
मेन चेहरा है वो आदरणीय नरेंद्र भाई मोदी जी का है।
BJP की सरकार आने से सुंदरबनी को और बढ़िया सुंदर बना रहे हैं और आगे भी बनाएंगे।
Jammu Kashmir की पांच लोकसभाओं में से एक है जम्मू लोकसभा। 26 अप्रैल को इस सीट पर चुनाव होना है। जम्मू लोकसभा सीट में आता है हिंदुओं का तीर्थ स्थान श्री माता वैष्णो देवी कटरा। जम्मू लोकसभा सीट 18 विधानसभाओं से मिलकर बनी है। जम्मू सीट में गुलाबगढ़, रियासी और माता वैष्णो देवी कटरा विधानसभाएं आती हैं। रामगढ़, सांबा, विजयपुर के अलावा बिश्नाह और सुचेतगढ़ विधानसभाएं भी जम्मू लोकसभा का हिस्सा हैं। जम्मू दक्षिण, बाहू, जम्मू पूर्व के अलावा नगरोटा और जम्मू पश्चिम विधानसभा भी जम्मू लोकसभा में ही है। जम्मू उत्तर और माड़ के साथ ही अखनूर, छंब और सुंदरबनी विधानसभाएं भी जम्मू लोकसभा का हिस्सा है। जम्मू लोकसभा सीट भारत की सबसे बड़ी लोकसभा सीटों में से एक है। रियासी जिला भी इसी सीट का हिस्सा है। चुनावों से ठीक पहले India News पहुंचा रियासी और जाना वोटर्स के दिल में kya chal raha hai.
इस समय हम Jammu Kashmir के रियासी जिला के गांव में खड़े हैं। ये वही रियासी जिला है जिसने कुछ समय पहले ही भारत को एक नई पहचान दिलाई है। जी हां, आपको बता दूं कि दुनिया के उन बड़े देशों में भारत का नाम शामिल हो गया है जिन देशों में सबसे ज्यादा लिथियम पाया गया था। आपको याद होगा सलाल गांव की ये खबर है। और इसके साथ साथ रियासी जिला जो है मां वैष्णो देवी के जो पवित्र स्थल है उसके लिए भी जाना जाता है। और पीछे अगर आप देखेंगे तो रियासी की और बड़ी खासियत जो है वो ये है कि इसी रियासी जिला में कई पावर प्रोजेक्ट के साथ साथ इस तरह की खूबसूरत हिली डेस्टिनेशन है जिनका नज़ारा देखने के लिए, लेने के लिए देश के अलग अलग हिस्सों से लोग आते हैं। और ख़ासतौर पे जब Jammu Kashmir में आतंकवाद कम हुआ है तो उसके बाद रियासी या Jammu Kashmir के ऐसे ही हिल स्टेशंस की हिल स्टेशंस की जो हैं वो चर्चाएं बेहद हैं। और ख़ासतौर पे अगर आप देखें तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जो एक बयान दिया कि दफ़ा 370 टूटने के बाद 2019 के बाद जो Jammu Kashmir की तस्वीर बदली है, अगर उसे आपने देखना है तो आपको ग्राउंड पे आना पड़ेगा। जी हाँ, उन्होंने एक स्टेटमेंट ये दिया कि अगर आप चा, देखना चाहते हैं कि Jammu Kashmir में 370 के बाद क्या बदला है तो उसके लिए आपको Jammu Kashmir आना होगा। देखिए यहाँ पर आतंकवाद, अलगाववाद और टूरिज्म जो बूम आया है उसमें किस तरीके से लगातार चीजें बेहतर हुई हैं। तो आइए चलते हैं, देखते हैं, लोगों से जानते हैं कि आखिरकार इन चुनावों में जब लोकसभा के चुनाव हो रहे हैं उसमें kya chal raha hai.
जम्मू से रियासी जाते समय हम एक जगह पहुंचे हैं। इस जगह का नाम गोदर है गांव का, और पीछे अगर आप देखेंगे तो कुछ लोग हमें यहाँ दिखे। तो मुझे लगता है कि जब हम आम लोगों के राय जानने के लिए यहाँ पहुंचे हैं तो हमारा भी फर्ज बनता है कि ऐसे लोगों से भी बात करें जो बिल्कुल बेसिक लेवल पर जो है यहाँ जुड़े हुए हैं। मैं कहूँगा आप सारे दो मिनट के लिए इधर आ जाएंगे हमारे पास, इन्हीं में इन्हीं से बात करेंगे और इनसे जानने की कोशिश करेंगे कि आखिरकार चुनावों के इस दौर में आखिरकार इस गांव में, इस इलाके में चल क्या रहा है। आ, सबसे पहले आपसे जानना चाहूँगा, हाईवे पे, बिल्कुल जम्मू पुंछ हाईवे पे आपका ये मैं देख रहा हूँ फैक्ट्री है, तो क्या चल क्या रहा है इस इलाके में, चुनाव होने, हो रहे होने वाले हैं?
सर चुनाव अब स्टार्ट समझो कि थोड़े दिन बचे हुए हैं, इलेक्शन समझो हो जाएगी, लेकिन यहाँ का जो बेसिक माहौल है वो थोड़ा सा गड़बड़ चल रहा है। उसका रीज़न ये रहा कि सेंटर की पॉलिसियाँ अच्छी थी, सेंटर की स्कीम्स अच्छी थी, बट जो यहाँ पे जो हमारी जो कॉन्स्टिट्यूंसी है, पहले ये उधमपुर के साथ थी, डॉक्टर जतिंदर सिंह जी यहाँ के एमपी थे, बट वो सेंटर में ही बैठे रहे, यहाँ पे तो वो ग्राउंड पे नहीं दिखे।
अच्छा।
उस वजह से भी लोगों के अंदर जो है नाराज़गी है, थोड़ा नाराज़गी का माहौल है। और अभी हमारी कॉन्स्टिट्यूंसी वो चेंज हो गई है, वो जम्मू पुंछ हो गई है, तो यहाँ पर भी सेम माहौल है कि अभी हमारे जो एमपी इलेक्शन में जो कैंडिडेट हैं वो जुगल किशोर जी हैं, तो लोगों की नाराज़गी उनसे भी है क्योंकि ग्राउंड पे वो भी नहीं दिखे हैं। तो सर इस बार जो इलेक्शन में कंपटीशन लग रहा, काफ़ी टफ लग रहा है। इन्होंने गैस सिलेंडर तो फ्री कर दिए, बट जो सिलेंडर का रेट है वो 1100 हो गया 440 से। फिर इन्होंने ओल्ड एज जो पेंशन आ रही है, पेंशन की जो स्कीम थी उसको 500 से 1000 किया, लेकिन उसमें एक क्राइटेरिया रख दिया कि हुआ क्या उसमें कि जो पाँच सौ से हज़ार किया, उसमें इन्होंने खाली जो बोला कि जो डिज़र्व करता है वो खाली बीपीएल है। यहाँ पे एपी एपीएल भी ऐसे हैं कि जो कि डिज़र्व करते हैं, जिनको पेंशन चाहिए, लेकिन उनकी पेंशनें बंद हो गई। ठीक है सर।
मतलब क्राइटेरिया बदलना जो है आप कह रहे हैं, महंगाई जो है, महंगाई जो है वो भी कहीं ना कहीं बड़े अहम मुद्दे हैं।
और मैं एक एक
देखना होगा चुनावों में क्या होगा, मगर आम लोगों की राय आपके सामने लगातार हम लेके आ रहे हैं।
अपने सफर में हम पहुंचे हैं इस वक्त भांबला के बिल्कुल साथ पड़ने वाले एक गांव खलाड़ी में। जी हां, आपको बता दूं कि ये छोटे-छोटे गांव जो है मिलकर एक बड़ा सब डिस्ट्रिक्ट, तहसील और सब डिस्ट्रिक्ट और फिर डिस्ट्रिक्ट बनता है। यहाँ जब हम पहुंचे तो यहाँ जो सबसे खासियत रहती है इस इलाके की वो ये है कि ये लोग अपने ट्रेडिशन और अपने कल्चर से जुड़े रहते हैं। आप देखिए यहाँ पर एक तांबे के बर्तन में खाना बन रहा है। यहाँ स्थानीय जो भाषा है उसमें इसे सखला कहा जाता है। और इस वक्त यहाँ पर काली पीली दाल यानी कि दाल बन रही है, उड़द और चने की दाल जो होती है उससे मिलकर। और इसे क्या खासियत है, क्यों इसमें बनती है, पहले सबसे जानने की ये कोशिश करते हैं। मेरे साथ यहाँ कुछ लोग हैं क्योंकि यहाँ पे कुछ फंक्शन है उसीलिए सारे इकट्ठा हुए। जब हम अपने सफ़र पे यहाँ पहुँचे तो सबसे पहले आपसे जानना चाहूँगा, ये जो बर्तन है इस तरह का जिसमें खाना बन रहा है, इसकी क्या खासियत होती
हमारी ये जो सगला है इसमें जो दाल बनती है ये हमारी बहुत पुरानी रीत है। जो इसकी दाल है वो आप इसमें बिना तड़के के ये टेस्ट होती है, इसको तड़का लगाने की ज़रूरत नहीं है। ये नेचुरली इसमें आप बनाओगे, कुदरत की देन है, इसमें बहुत टेस्ट होता है।
है? तो ये मतलब सभी फंक्शंस में इसी तरह से इस्तेमाल होता
ऑल फंक्शन जितने भी होते हैं ये सभी में ऐसा होता है, कोई ऐसा फंक्शन नहीं है इसका यूज़ ना हो।
है? तड़का तो अब लग गया है, तो मैं देख रहा हूँ इस वक्त सियासी तड़का भी बड़ा चल रहा है, चुनाव है तो उसका kya chal raha hai माहौल?
देखिए, जो हमारे गांव में काम नहीं हुआ, हम खासकर जो हमारा मोहल्ला है ना, खलाड़ी ऐसी मोहल्ला है, इसका एक ही मेन जो काम था रोड का, वो नहीं हुआ। फॉरेस्ट वालों ने उस पर पंगा डाल दिया तो हमारा काम नहीं हुआ, लुक नहीं पड़ी।
उस चीज़ को लेकर नाराजगी है?
हाँ, बिल्कुल नाराजगी है।
मगर और तो काम बड़े हुए होंगे। प्रधानमंत्री ने कल कहा कि 370 टूटने के बाद Jammu Kashmir की तस्वीर हमने बदली है।
देखिए सर, ऐसी बात नहीं है, वो तो ठीक है, लेकिन जो गांव का, हमारे गांव के छोटे छोटे काम होते हैं ना, वो नहीं हुआ हमारा काम आज तक। ये देखो ना, ये नेशनल हाईवे रोड है, उससे सिर्फ एक आधा पौना किलोमीटर है, आज तक हमारा रोड नहीं बना, हम क्या करेंगे?
इसको लेकर नाराजगी।
हाँ बिल्कुल।
लगता है यहाँ पे जो असेंबली नहीं थी, एमएलए जो है नहीं बन पाए, इलेक्शन नहीं हो पाया, उसकी वजह से भी थोड़ा सा लोगों में ये हो गया कि आप नुमाइंदा लोकल नहीं मिल पाया, उससे भी नाराजगी है लोगों को।
नाराज़गी तो है, देखो अगर इधर से आधा किलोमीटर भी नहीं है रोड, ये लोग बेचारे परेशान है, यहाँ पे गाड़ी नहीं आती है, इनको पैदल जाना पड़ता है। अगर ये रोड नहीं आए तो चुनाव अब आ रहे हैं, अभी सब आएंगे, हाँ हमें वोट दो, हम रोड बनाएंगे। जब चुनाव हो जाते हैं इधर कोई पूछता भी नहीं है।
पहले जो आपके सांसद हैं वो आए यहाँ पे?
वो आए थे, उन्होंने भी वादे किए थे बनाएंगे रोड, लेकिन आज दिन तक यहाँ कोई रोड नहीं बना है।
मेरे साथ कुछ और लोग हैं। इस चीज़ का कोई मतलब लोगों में ये भी निराशा है कि विधानसभा नहीं थी, एमएलएज नहीं थे, आपके मसले जो थे वो किससे बात करें, उठाई नहीं जा सकते।
नहीं, हमने क्या उठाना है, इधर हमारा जो गांव है इसको गोद लिया हुआ है एमपी साहब ने, फिर भी इसमें काम नहीं हुए।
अच्छा, प्रधानमंत्री जो हैं वो BJP के हैं सांसद आपके, प्रधानमंत्री ने तो काफी काम किए हैं देश में, Jammu Kashmir.
नहीं, काम तो किया लेकिन हमारे जहाँ जितना दिखाया गया उतना बना कुछ नहीं है। हमारे जो रोड है नहीं बने, पानी अभी तक हमें मिला, दो साल तो हमें हो गया पानी में, पानी का तो सब सबसे ज़्यादा साधन चल रहा है इस समय, तो फिर भी अभी पाइपें लगाई है, लाई है, इधर छोड़ी है और लगा रहे नहीं है।
तो मुद्दे क्या हैं इस बार चुनावों में, जिस चीज को लेकर आप जो है चुनाव में वोट डालेंगे?
मुद्दे क्या बोलना है, मोदी को देखें तो मोदी को वोट देना पड़ता तो नहीं तो किसी को हम वोट दे, जुगल किशोर है उसको तो मन नहीं करता वोट दे या ना दे।
सांसद से नाराजगी है, मगर प्रधानमंत्री भी चाहिए।
हाँ जी, हाँ जी, चाहिए वही।
आपको क्या लग रहा है?
बिल्कुल सर, जैसा कि अभी बताया गया आपको कि ये जो गांव था हमारा, इसको मॉडल टाउन में लिया गया था, लेकिन हमारे जो एमपी रहे जुगल किशोर जी, उन्होंने एक बार भी यहाँ पे चक्कर लगाना ज़रूरी नहीं समझा। अभी वो हाल ही में सुंदरबनी गए हैं, फिर मरचोला वाली साइड भी वो गए, लेकिन इस गांव को वो समझते ही कुछ नहीं है कि पतराड़ा भी एक गांव है। मतलब ऐसा होना चाहिए था, अगर उन्होंने इसको मॉडल टाउन में लिया था, उनका फ़र्ज़ बनता था कम से कम एक बार आए यहाँ पे। तो।
नाराजगी जरूर है मगर प्रधानमंत्री भी चाहिए। आपको एक चीज यहाँ की ओर बता दूं, आप देखिए यहाँ जब गांव में खाना बनता है, जो मैं आपको अभी बता भी रहे थे लोग, यहाँ इसी तरह से लकड़ी काटकर खासतौर पे लकड़ी की भट्टी पे <laughs> जो है वो खाना बनाया जाता है। और ट्रेडिशनल बर्तन जो होते हैं, जैसे मैंने पहले बताया आपको, तांबे का बर्तन जो है इसे यहाँ स्थानीय भाषा में सखला कहा जाता है और इसके अंदर इसी तरह से दाल बनाई जाती है। आप देखिए ये दाल है और इनका कहना है कि ये इस बर्तन में जो बनी हुई दाल है, सब्जी है, उसका अलग टेस्ट है, उसका एक अलग फ्लेवर है, जिसके लिए लोग इसका इस्तेमाल करते हैं। और यहाँ दाल को तड़का लगाने की ज़रूरत नहीं है, मगर यहाँ से जो चुनाव लड़ रहे हैं सियासी दल, सियासी नेता, उनकी ज़िंदगी में तड़का ज़रूर लगेगा अगर इनको सुना नहीं गया तो। आगे बढ़ते हैं इस सफ़र में और लोगों से जानते हैं कि kya chal raha hai यहाँ। लगभग 80 किलोमीटर के सफर के बाद इस वक्त हम पहुंचे हैं Jammu Kashmir के रजौरी जिले के सुंदरबनी इलाके में। ये सुंदरबनी की मार्केट है। आप देखेंगे क्योंकि इस वक्त दोपहर का वक्त है और ख़ासतौर पे ज़्यादा आपको भीड़ भाड़ नहीं दिखेगी, मगर यहाँ जब शाम होगी उस तरह से मार्केट में हलचल भी बढ़ेगी और दुकानें देखें, अलग-अलग तरह की दुकानें आपको यहाँ पे मिलेंगी। और ख़ासतौर पे इस वक्त नवरात्रा के सीज़न है और नवरात्रि के सीज़न में आप देखेंगे माता की चुनरी और बाकी तमाम चीज़ें जो हैं यहाँ पे आपको ऐसे ही मिलेंगी। अगर आप इस तरफ देखेंगे तो जैसे हम पहुँचे तो आप देखिए लोगों में हलचल कहीं ना कहीं बढ़ती गई, तेज़ होती गई। मेरे साथ कुछ और लोग हैं, आ, आ, सुंदरबनी पहुंचे हैं, यहाँ की सबसे ज़्यादा खासियत क्या है?
सुंदरबनी में सुंदरबनी के जहाँ पर कारोबार जो बड़े सस्ते दामों में हर चीज़ मिलती है, कंपटीशन बहुत है मार्केट में, अच्छी व्यवस्था है, लोग अच्छे हैं, मीठा बोलते हैं, कस ग्राहक की कदर करते हैं, सबको अपना समझते हैं। और यही है सब्जी सुब्जी जहाँ बहुत फ्रेश मिलती है जहाँ की लोकल।
सुंदरबनी नाम क्यों पड़ा होगा इसका?
ये देखो ना, ये प्राचीन नाम है सुंदरबनी, ये है ही सुंदर जगह। देखो ना वैली के बीच में ये जगह है डाउन में, इधर भी पहाड़ है, इधर भी कश्मीर के हैं। जब बर्फ जब बर्फ पड़ती है ना सर्दी में, फरवरी जनवरी में कभी आना, तो ये ऐसे लगता है जैसे ये कश्मीर यहीं पर है। या
क्या बात है। अब मुझे ये बताइए कि सुंदरबनी को वाकई में सुंदर बनाने के लिए नेताओं ने कुछ काम भी किए हैं, क्योंकि अब सियासत है,
नहीं नहीं कर कर ले अभी मोदी जी की सरकार है, भारतीय जनता पार्टी बहुत जहाँ पर कर रही है, सब कुछ दे रहे हैं। हमारे रविंद्र रैना जी, जुगल किशोर जी हमारे संसद हैं, उन्होंने भी काफ़ी जहाँ पर योगदान दिया है। रविंद्र रैना जी काफ़ी संघर्ष कर रहे हैं सुंदरबनी को सुंदर बनाने के लिए। तो हमारी BJP की सरकार है, वो तो बढ़ चढ़ के।
क्या लगता है अभी चुनाव फिर आ गए हैं तो एक बार फिर से कुछ
फिर से फिर से BJP आएगी, मोदी जी आएंगे, 400 पार आएंगे, जुगल जी हमारे यहाँ से जीतेंगे, एकदम बढ़िया।
एकदम बढ़िया। आगे भी चलते हैं, आप देखें जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे तो आपको अलग-अलग तरह की दुकानें, चाहे कपड़े की हैं, कन्फेक्शनरी की हैं, आ, बाकी चीज़ों की दुकानें हैं, तो ये रौनक यहाँ पे ऐसी रहती है। हमारे साथ आ, यहाँ के एक स्थानीय दुकानदार हैं, इनसे भी बात करेंगे। आपसे जानना चाहूँगा कि आ, वाकई सुंदरबनी बड़ी सुंदर तो है ही, मगर चल क्या रहा है, माहौल कैसा है चुनावों का?
चुनावों का माहौल तो बड़ा अच्छा चल रहा है। यहाँ पे तो BJP की जो है जितनी भी है लोग बीजे BJP को पसंद करते हैं।
अच्छा, वजह क्या है?
वजह क्या कि क्योंकि सत्तर साल पहले जो जितने भी लोग आए उन्होंने अपना ही कुछ बनाया, लेकिन आम पब्लिक के लिए कुछ नहीं किया।
मतलब सुंदरबनी पहले सुंदर नहीं थी?
नहीं, सुंदर ऐसे थी लेकिन सुंदर बनाने में उनका योगदान नहीं रहा। लेकिन जो अभी सरकारें आई हैं, BJP की सरकार आने से सुंदरबनी को और बढ़िया सुंदर बना रहे हैं और आगे भी बनाएंगे।
अच्छा, यहाँ लोगों में नाराज़गियाँ बढ़ी हैं आ, सड़कों को लेकर, कभी फॉरेस्ट डिपार्टमेंट का कहते हैं कि यहाँ सड़क नहीं बन पाती, वो मुद्दे वाकई हैं या लगता है कि थोड़ा?
वो तो है, लेकिन वो डिपार्टमेंटल के मुद्दे हैं ना, वो लीडर उसमें ऐसे ही घिसते हैं, लेकिन उनका अपना पर्सनल जो डिपार्टमेंट होते हैं, डिपार्टमेंट के साथ कंप्रोमाइज़ नहीं होता, इसलिए वो अपने परमिशन की वजह से वो अपना, उनकी क्या, हमें तो उसका नॉलेज नहीं है, वो तो लीडर लोगों को पता होगा कि क्या बेस है उनका, लेकिन परेशानी तो है फॉरेस्ट की।
आप एक चीज देखिए, जब यहाँ आएंगे ना, यहाँ जो गांव में मार्केट होती है या दूर दराज के इलाकों में, वहाँ एक चीज़ बड़ी खास होती है। आप देखें, दुकान के भीतर जब आएंगे तो इसी दुकान पर आपको हर चीज़ मिलेगी, रुमाल या छोटी मोटी चीज़ें, क्योंकि गांव में जब लोग जाते हैं तो उनके लिए यही मॉल होते हैं, यही आ, दुकान है जहां से उनको जो बड़े बड़े मेट्रोज शहरों में चीज़ें मिलती हैं वो ऐसे ही छोटी सी दुकान पे मिल जाएंगी। मेरे साथ एक और शख्स हैं, इनसे बात करते हैं। ये मैं सही कह रहा हूँ कि गांव के या ये कहूँगा कि जो टाउन है छोटे, वहाँ पर कस्बों में यही मॉल है बेसिकली?
देखिए, ऐसा है कि ये डिपेंड करता है मार्केट पे कि किस तरह की मार्केट है, किस तरह की लोकेलिटी है। जिस तरह की लोकेलिटी होगी वैसा ही वहाँ दुकानें भी वैसी होगी, वहाँ जो सामान आपको मिलेगा वो भी ऐसा ही मिलेगा।
तो सामान तो मिल रहा है यहाँ पे, चुनावों में kya chal raha hai, उसमें भी सब कुछ मिल रहा है लोगों को कि कोई नाराजगियां भी?
देखिए, चुनावों के लिए जहाँ तक आपने पूछा है तो मैं आपको सही तौर पे बताना चाहता हूँ, जहाँ हर तरफ कमल ही खिलता हुआ दिखाई दे रहा है। मोदी साहब, देश के यशस्वी प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी साहब, उन्होंने जो पिछले दस सालों में जहाँ काम किए हैं, उनकी जितनी सराहना की जाए इतनी सराहना कम है। क्योंकि अगर आप यही दस साल पहले चले जाएं जो Congress के साथ दस साल या बीस साल थे, देश में इतने घोटाले हुए हैं, हर दिन नए नए घोटाले की न्यूज़ जहां आती थी। और धन्यवाद करना चाहते हैं देश के यशस्वी प्रधानमंत्री साहब का कि उनके टेन्योर में किसी एक सिंगल घोटाला भी हिंदुस्तान में नहीं हुआ है।
लगता है ये भी मुद्दा है आम लोगों के लिए।
देखिए, मुद्दे की बात करें तो बहुत बड़ा मुद्दा है। जो जनता टैक्स देती है उनका टैक्स का पैसा जो जाता है वो अगर कहीं सही जगह इस्तेमाल होता है तो जनता उसमें खुश हो जाती है। और पिछले दस सालों में जो जनता की जेब से पैसा गया है वो देश की डेवलपमेंट पे लगा हुआ है।
आ, इनका कहना है कि दरअसल घोटाले नहीं हुए हैं तो ये भी एक बड़ा मुद्दा है। आ, सही मायने में माने ये मुद्दा है कि लोगों के लोग ये समझते हैं कि बड़ी साफ छवि रही सरकार,
ये तो मुद्दा है ही है, लेकिन आम नहीं, लोकल मुद्दे जहाँ नहीं है, जहाँ मुद्दा यही है।
या पर्सनल मुद्दे हैं लोकल?
लेकिन जो आम लोगों को इन दस सालों में राहत मिली है, आम जमींदार को छः हज़ार रुपया अकाउंट में आता है, पेंशन योजना जो हज़ार रुपया, वरिष्ठ लोग जो विकलांग लोग सबको पेंशन घर बैठे मिलती है। ये सबसे ज़्यादा मुद्दा है, इसीलिए लोग BJP को चाहते हैं।
अच्छा, मतलब आप कह रहे हो कि जो लोग जो अनाज मुफ्त मिल रहा है, पेंशन मिल रही है, वृद्ध पेंशन पेंशन है, वो वो भी एक बड़ा इशू है।
बिल्कुल बिल्कुल, वो इशू है।
आपके इलाके में भी क्या डेवलपमेंट के नाम पे देखें तो क्या हुआ? मैं देख रहा हूँ एक बड़ा हाईवे आपका जम्मू से पुंछ बन रहा है, तो इससे फायदा हुआ है कुछ?
डेवलपमेंट की अगर हम बात करें कनेक्टिविटी की, तो वो हम इतनी गिना ही नहीं सकते जो हमारे रोड्स बन रहे हैं, गाँव में रोड्स बन रहे हैं, जम्मू में रिंग रोड बना है, हाईवे बन रहा है हमारा रजौरी से पुंछ तक, और इतने बड़े बड़े प्रोजेक्ट जो हमारे छोटे छोटे गांव में भी शुरू हुए हैं कनेक्टिविटी के, वो बहुत ज़्यादा काम है।
प्रधानमंत्री कह रहे हैं कि 370 टूटने के बाद जो है वो सही बदलाव Jammu Kashmir में हुआ है, तरक्की हुई है, आप मानते हैं ऐसा है?
बिल्कुल मानते हैं हम। 370 हुआ, अब हम आज़ादी से बाहर जा रहे हैं। 370 में जहाँ तो वोट डालने का अधिकार नहीं था, जो बेस्ट पीओ के वाल्मीकि समाज, आम लोगों को ही फायदा है इसका।
आम लोगों को भी फायदा है इससे? तो ये राय है आम लोगों की। लोगों का कहना है कि Jammu Kashmir में जो बदलाव हुआ है, तरक्की हुआ है, कनेक्टिविटी जो है वो एक बड़ा अहम मुद्दा है और इसीलिए लोग इस बार ये सोचकर भी वोट देंगे कि आखिरकार ये बदलाव किसने लाया है। आगे बढ़ते हैं, जानते हैं और लोगों की राय। किसी भी देश की बुनियाद जो है वो वहाँ का युवा माना जाता है और इसीलिए हम हर कोशिश कर रहे हैं ताकि जब भी इस चुनावी यात्रा में हम बात करें तो ऐसे लोगों से भी बात करें जो युवा हैं। और युवा भारत में जिनकी तादाद सबसे ज़्यादा है, क्या इस बार 2024 के चुनावों में युवा किस तरह से वोट डालने वाला है और उनके मन में kya chal raha hai, ये जानने के लिए हम पहुंचे हैं इस वक्त। ये सुंदरबनी का बस अड्डा है। पहले एक तस्वीर यहाँ की बताता हूँ, आप देखेंगे तो यही यहाँ सुंदरबनी जो मार्केट है उसी के भीतर एक बस अड्डा है जहाँ पर कुछ गाड़ियाँ खड़ी हैं, क्योंकि इस समय गाड़ियाँ सारी जो आसपास के गांव हैं वहाँ गई होती हैं और लगभग दो दर्जन से ज़्यादा ऐसे गांव हैं जहाँ के लिए ट्रांसपोर्ट यहाँ से आगे चलता है। और जब हम यहाँ पहुँचे तो ये तमाम यहाँ के जो युवा हैं वो इकट्ठा हुए, अलग-अलग तबके से ये हैं, कोई बिजनेस करता है, कोई पढ़ाई करता है। इन्हीं से जानते हैं कि आखिरकार इनके इलाके में kya chal raha hai, क्योंकि चुनावों का जोर दूसरे चरण में यहाँ और तेज हो जाएगा। आ, सबसे पहले आपसे जानना चाहूँगा, सुंदरबनी की खासियत क्या है? आ, युवा यहाँ पर भी सबसे ज़्यादा प्रभावी हैं?
सुन सबसे पहले आपका धन्यवाद, आपने यहाँ सुंदरबनी में आके अपने हमारे विचार सुनने की अच्छा लगा हमें। सुंदरबनी एक इतना अच्छा प्यारा शहर है कि यहाँ पे सबसे ज़्यादा एजुकेशन का हब है, पढ़ाई सबसे ज़्यादा है, तो यहाँ पे लोगों का प्यार भाव।
मेरे ख्याल में पिछले पिछले जो अभी ये जो केएस के सिविल के एग्जाम हुए थे उसमें पांच शायद लड़कियां शायद सुंदरबनी की ही हैं जो इन्होंने क्वालिफाई किया।
हाँ बिल्कुल, यहाँ से पांच लड़कियाँ थी और यहाँ हर लिस्ट में पाँच से छः बच्चे जो है यहाँ से क्वालिफाई करते ही करते हैं। कोई भी लिस्ट आती है किसी भी डिपार्टमेंट से, यहाँ से पाँच छः बच्चे क्वालिफाई होते हैं हमारे सुंदरबनी से।
अच्छा, मैं बात चुनावों की कर रहा हूं तो चुनावों में kya chal raha hai, यहाँ लोगों के मन में kya chal raha hai?
चुनावों को लेकर ये जो मत का दान है, इस बार लोग समझ सोच समझ कर अपना वोट जो है वो देंगे, क्योंकि हमारे जो नेता थे, जो हमारे पहले रह चुके हैं, हमने आंखें बंद करके उन पे विश्वास किए, पर उन लोगों ने हमारी सुध तक नहीं ली। हमारी
मोदी जी कह रहे हैं कि 400 पार जाना है।
वो उनकी सोच है। अब लोगों का ये क्या, मैंने पहले बताया आपको, मत का दान है, लोग अपने मत से दान करेंगे। अब लोग समझदार हैं, इसमें हम कुछ नहीं कह सकते।
तो ये थी यहाँ के लोगों की राय कि लोगों को जो नाराजगी जो दिखती है ग्राउंड में वो इस चीज को लेकर है, जो स्थानीय नेता हैं, जो यहाँ के सांसद रह चुके हैं, जीत चुके हैं या फिर नए कैंडिडेट यहाँ बन के आ रहे हैं, उनको इस चीज पे गौर करना होगा कि आम लोगों की राय, आम लोगों की जरूरत के मुताबिक जो है वो काम करें। देश का प्रधानमंत्री जो चुना जाएगा वो देश के बारे में सोचेगा, मगर जो सांसद होगा उसका काम वहाँ के लोगों के बारे में सोचना है, उनके मसलों के बारे में सोचना है। इसी चीज़ को लोग जो हैं वो उजागर करना चाहते हैं। मोदी लोकप्रिय नेता हैं, इसमें किसी को कोई शक नहीं, मगर जो उनके सांसद हैं वो कितना काम कर पाते हैं, डिलीवर कर पाते हैं, उस चीज़ को लेकर लोग सवाल उठा रहे हैं। इस सफ़र के दौरान जैसे जैसे हम कुछ किलोमीटर तय कर रहे हैं, उसके बाद यहाँ जुबान तब्दील हो जाती है, यहाँ कल्चर बदल जाते हैं और यहाँ टेस्ट भी बदल जाता है। जी हाँ, वो भी आपको रूबरू कराएंगे, मगर एक तस्वीर आप पीछे ऊपर अगर आप देखेंगे तो ये जम्मू पुंछ हाईवे के पीछे जब आप जाते हैं तो ये काली धार इस जगह को कहा जाता है। बड़ा, एक बड़ी पहाड़ी है जिसके जब पार करने के बाद आप जम्मू से रियासी डिस्ट्रिक्ट में पहुंच जाते हैं और वही आगे चला जाता है रास्ता राजौरी और पुंछ की तरफ। और यहाँ से हम आपको बताएंगे कि यहाँ आखिरकार क्या खासियत है। यहाँ पर एक दीप जंडियाल ढाबा है, भोजनालय है, फौजी ढाबे के नाम से भी ये जाना जाता है। यहाँ पहुँचे हैं, हर दिन कई गाड़ियाँ यहाँ रुकती हैं खाना खाने के लिए, क्योंकि यहाँ की एक खासियत है। आपको बता दूं कि भारत में अलग-अलग जगह पर अलग-अलग टेस्ट है, तो यहाँ की टेस्ट क्या है? मक्की दी रोटी, सरसों दा साग। इस वक्त आप क्या बना रहे हैं?
साग बना रहे हैं।
ये देखिए, ये सरसों का साग इस वक्त तैयार हो रहा है और यहाँ सरसों का साग आपको थोड़ा अलग दिखेगा। और वहीं पीछे अगर आप देखेंगे तो मक्की की रोटी भी इन्होंने यहाँ पे बनाई है, क्योंकि जो लोग खाने वाले हैं वो इस चीज़ को बड़ा पसंद करते हैं और ख़ासतौर पे जम्मू श्रीनगर हाईवे पे जब ट्रैवल करते हैं तो ये चीज़ खासियत है। इस, इसको सर्व किसके साथ किया जाता है? ये चटनी है, ये आपको देखिए, ये मिर्ची की चटनी और दही। आ, ये यहाँ पर जो है तैयार होती है। कुछ लोग जो यहाँ खाकर इस चीज़ का मज़ा लेने वाले हैं, उनसे बात करते हैं कि आखिरकार kya Chal Raha Hai यहाँ पर, क्योंकि टेस्ट बड़ा इम्पोर्टेंट है और ये टेस्ट जो है ये कितना स्वादिष्ट है और किस तरह से ये चीज़ें बदलेंगी। यहाँ पे भी कुछ लोग हैं, उन्हीं से बात करते हैं जो इसका मज़ा लेने के लिए आए हैं। आपसे जानना चाहूँगा, पहले आप ये बताइए कि यहाँ ये मक्की दी रोटी, सरसों दा साग, ये क्या-क्या चीज़ें हैं?
नमस्कार। आ, ये <clears throat> मक्की की रोटी है और सरसों का साग है और दही है और तिंबर, हरा पूतना और हरी मिर्च वगैरह ये मिक्स करके हम चटनी वगैरह जो है बनाई जाती है। और इसके साथ एक आइटम और होती है, वो है लस्सी।
अच्छा।
लस्सी इसके साथ नहीं लगाई है अभी, अभी दही लगाया हुआ है।
अच्छा, एक चीज़ बताइए, ये इस इलाके की सबसे खासी खास चीज़ है, स्वादिष्ट, या ये कहेंगे बिल्कुल शुद्ध?
हाँ, बिल्कुल शुद्ध है। और दही भी ये कोई पाउडर वाला नहीं है, ये लोकल हमारा देसी दही, दूध का दही लगाते हैं।
जो गांव, यहाँ लोकल गांव से दूध आता है, इसीलिए लोग खाने आते हैं यहाँ।
और ये जो सब्जी है ये जी हाँ।
अच्छा, अब ये बताइए, ये तो टेस्ट की बात है, टेस्ट बदल रहा है यहाँ पे हर चीज़, आ, मगर यहाँ सियासत में देखें तो इस वक्त किस चीज़ का टेस्ट है, किस पार्टी का टेस्ट जो है वो चल रहा है आम लोगों में? क्योंकि यहाँ तो आ, आप जब इस इलाके में आएंगे तो आपके, आपसे यही जानना चाहूँगा।
हाँ, आजकल राजनीति का बहुत ज़्यादा दौर है और मैं ये आपके माध्यम से कहना चाहता हूँ, राजनीति जो है ये बहुत ही एक अलग चीज़ है। जब भी राजनीति आती है और दुनिया का बातचीत, रहन सहन, ये सब कुछ जो है बदल जाता है।
ये बताइए मुझे कि यहाँ इस वक्त किस, kya Chal Raha Hai, लोगों के मन में क्या है, इलेक्शन को लेकर किसकी तरफ रुख है इस वक्त?
ये तो रुख जहाँ के हमारे नेता जो हैं उनकी तरफ है और मेन फोकस जो है मोदी सरकार के ऊपर है।
क्यों, वजह क्या है?
ये मोदी सरकार के जो काम हैं, जो बड़े-बड़े फैसले, जो हिंदुस्तान में जो बड़े-बड़े फैसले लिए गए हैं, सबसे बड़ी बात मैं आपको बताना चाहता हूँ अजय जी कि 500 साल पुराना हमारा राम मंदिर का जो मसला हल हुआ है, आज राम मंदिर बन के तैयार हो गया, प्राण प्रतिष्ठा भी हो गई।
और उससे जनता बहुत खुश हुई है, प्रसन्न है एकदम।
आपको क्या लगा?
हाँ बिल्कुल, मैं इनकी बात से सहमत हूँ कि जहाँ पे जो मेन चेहरा है वो आदरणीय नरेंद्र भाई मोदी जी का है, क्योंकि लोग उनके नाम पर, उनके चेहरे के ऊपर वोट वोट करेंगे लोग। जो नुमाइंदे हैं वो तो ठीक है, वो बड़े अच्छे हैं, लेकिन फिर भी जो मेन हमारा जो जहाँ का है ना, वो वही है कि चेहरा है जो प्रधानमंत्री मोदी जी का है, उसी को, उसके ऊपर लोग वोट करेंगे।
आप समझ सकते हैं हर कोई जो है अलग-अलग राय रखता है और यहाँ जब बात टेस्ट की आ रही है तो टेस्ट चाहे खाने का हो या फिर नेता का या पार्टी का, उसे चुनने के लिए हर कोई जो है अलग-अलग राय दे रहा है। यहाँ राय आपने सुनी, आगे भी आपको बताएंगे कि आखिरकार kya chal raha hai आज Jammu Kashmir में। चाहे Jammu Kashmir की खूबसूरती हो या यहाँ के कल्चर और टेस्ट की बात, या फिर चुनावों में आम लोगों की राय, India News अलग-अलग इलाकों से आप तक पहुंचा रहा है कि आखिरकार इन चुनावों में लोग किसे अपना नुमाइंदा चुनने वाले हैं। मगर आखिरी फैसला आखिरकार दूसरे चरण के चुनावों के बाद होगा, जब रियासी, राजौरी और जम्मू संसदीय क्षेत्र के लोग अपने मत का इस्तेमाल करके किसके सर सेहरा बांधने वाले हैं ये डिसाइड हो जाएगा। आखिरी परिणाम का इंतजार सबको रहेगा, मगर आपको अपने मत का इस्तेमाल जरूर करना है। और India News की कोशिश यही कि आम लोगों की राय राजनीतिक दलों और राजनीतिक लोगों को लेकर कैसी है वो आप तक पहुंचा सकें। अभी के इस कार्यक्रम में बस इतना ही, हमें दीजिए इजाजत, नमस्कार।